Hello friends, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स देखिए, ये है giloy और इसे हम लोग गुरुच भी बोलते हैं। तो आज मैं इनकी छोटी छोटी कटिंग करके लगाऊँगी क्योंकि ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके बारे में आप लोग बहुत ही अच्छी तरह से जानते भी हैं। तो फ्रेंड्स, इनका काढ़ा बनाकर पीने से डेंगू जैसी बीमारी जो है कम हो जाती है और जब सर्दी जुकाम वायरल जो भी होता है फ्रेंड्स, तो इनका सेवन करने से राहत मिलती है। ये हमारे शरीर को स्वस्थ रखते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं सोच रही हूँ कि इनकी कटिंग बनाकर <clears throat> लगा दूँ क्योंकि ये मेरे यहाँ कल का आया हुआ है। तो फ्रेंड्स, कल जो है संजोग से हमारी एक फ्रेंड ने हालचाल पूछने के लिए मेरे यहाँ फ़ोन की थी, तो उन्होंने बताया कि इस समय हम लोग giloy की चाय बनाकर पी रहे हैं। तो मैंने कहा कैसे बनाती हैं चाय, तो उन्होंने बताया कि इनके छोटी छोटी पीस करके अच्छी तरह से कूट कर उसमें लौंग इलायची है, तुलसी का पत्ता है और अदरक है और ये है, इन सबको मिलाकर जो है रोज़ाना जो है एक टाइम पूरा परिवार उनका <laughs> इसका चाय पी रहा है। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि इस समय कोरोना वायरस जो है ये सबको परेशान करके रखा हुआ है। तो ज़्यादा कोशिश हमारी यही रहती है कि हम लोग अपने आसपास की अच्छी तरह से सफाई करें और ज़्यादा करके एक घरेलू चीज़ों का काढ़ा बनाकर जो है अगर सेवन करें तो बहुत ही राहत होगी। तो फ्रेंड्स, तब मैंने कहा कि अगर अगर आपके पास एक्स्ट्रा हो तो मुझे भी दे दीजिए। तो देखिए उन्होंने भिजवाया है क्योंकि उनके हस्बैंड जी जो हैं कहीं सफ़र में गए थे तो ढेरों लेकर आए हैं, तो थोड़ा सा मुझे भी मिला है, तो मैं इन्हें नहीं फेंक फेंकना चाहती क्योंकि बहुत ही अच्छी चीज़ है। तो थोड़ा बहुत बचा कर रखूँगी चाय के लिए, बाकी सब मैं लगा दूँगी फ्रेंड्स। तो मायके की बात आपसे बताऊँ कि मेरे मायके में जो है एक बहुत बड़ा लिस्टोरा का पौधा है, पेड़ है। तो फ्रेंड्स उस पर ढेरों चढ़ी रहती है लेकिन कोई ध्यान नहीं देता है। वो समझ नहीं पाते हैं कि इसमें जो ये तो गुरुच है, giloy कहाँ है। लेकिन देखिए मुझको भी उतनी जानकारी नहीं थी, लेकिन अब मुझे पता चला कि यही giloy है। तो फ्रेंड्स इसकी मैं कटिंग बना रही हूँ, कटिंग बनाने के बाद तब लगाऊंगी। देखिए फ्रेंड्स, हमने बहुत ही आराम से इनकी छोटी छोटी कटिंग कर ली है और कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स, बस मिट्टी में लगाना है। तो अगर ये मिट्टी में लगाते हैं बिल्कुल जैसे ज़मीन में भी अगर इस तरह से गाड़ देंगे ना तब भी ये जो है उगने लगते हैं, लग जाते हैं। तो कोई दिक्कत नहीं, बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। तो देखिए मैंने बहुत ही सीधे सीधे से काट लिया है और इनको देखिए इस तरह से देख कर काटा है मैंने, ताकि अगर उल्टे लग जाएगा तो ये नहीं उगेंगे। तो इसलिए फ्रेंड्स मैंने बहुत ही सावधानी से इन्हें काट लिया और इतना मैंने बचाया है चाय के लिए। तो फ्रेंड्स देखिए ये है डिब्बा, तो मैंने खाली किया। खाली करने के बाद थोड़ा सा इसलिए छोड़ दिया कि इसमें हवा भी लगे, एक छोटा सा होल भी है। तो इसमें मैं giloy की कटिंग को लगाऊंगी। और देखिए मिट्टी भी मैंने तैयार कर लिया, इसमें मिट्टी है, कोकोपीट है और थोड़ा सा जो है वर्मी कंपोस्ट है। तो इन इन सबको मिलाकर मैं लगाऊंगी कटिंग, और नहीं तो फ्रेंड्स केवल मिट्टी में भी लगाना लगाना चाहते हैं तो लग जाएगा। तो मिट्टी को हम इसमें भर दे रहे हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमने अच्छी तरह से मिट्टी को भर लिया है और इस तरह से ठोक भी दिया है ताकि जो भी थोड़ी बहुत इसमें जगह खाली रहेगी वो भी अच्छी तरह से कवर हो जाएगी। तो देखिए मैंने ठोक लिया और अब मैं इसमें एक गिलास पानी डाल दे रही हूँ ताकि मिट्टी में अच्छी तरह से <clears throat> नमी बन जाए इस तरह से। तो फ्रेंड्स, जब पानी अच्छी तरह से नीचे चला जाएगा, मिट्टी सोख लेगी, तब मैं कटिंग को लगाऊँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, पानी हमारा जो है अच्छी तरह से नीचे चला गया, मिट्टी ने सोख लिया है और हम बिल्कुल आराम से इन्हें जो है इसमें इतना इतना करके यहाँ पे इस तरह से गाड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, जब भी हम कटिंग लगाएं, दो चार या फिर छः सात कटिंग होनी चाहिए, क्योंकि कोई ज़रूरी नहीं है कि अगर हम एक ही कटिंग लगाते हैं तो हमारी एक ही कटिंग लग जाएगी। तो एक यहाँ पे लगा दे रहे हैं, देखिए। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने giloy की कटिंग को लगा दी और जब इनमें से पत्ते निकलते हैं और हमारी ये giloy अच्छी तरह से लग जाती है तो फिर आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से देखिए हमने बहुत ही आसानी से giloy की कटिंग को लगा दी और अब इंतज़ार करेंगे फ्रेंड्स कि ये हमारी giloy कब तक लग जाती है। तो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं आप लोगों से, तब तक के लिए धन्यवाद।